छिंदवाड़ा में रविवार को हुई झमाझम बारिश के चलते कनान नदी में आई बाढ़ से लोधीखेड़ा रंगारी मार्ग पर बने कनान नदी का पुलिया क्षतिग्रस्त होकर पहिया जमीन में धंस जाने से कनान क्षेत्र के 20 से 25 ग्रामीण क्षेत्र का संपर्क पूर्णतः टूट गया है। पुलिया की ऊंचाई कम होने से अक्सर इस मार्ग पर बाढ़ की स्थिति निर्मित होने से आवागमन अवरुद्ध हो जाता था। इसी को देखते हुए पुरानी पुलिया के ठीक बाजू में ही नई पुलिया का निर्माण जारी है, किंतु ये समय में पुलिया के क्षतिग्रस्त जाने से कनान क्षेत्र के ग्रामीणों का सड़क संपर्क टूट जाने से परेशानी हो रही है। मिली जानकारी के अनुसार इस पुलिया का निर्माण तत्कालीन मुख्यमंत्री स्वर्गीय अर्जुन सिंह के शासनकाल में सेतु विभाग द्वारा किया गया था, जो कि वर्तमान स्थिति में जर्जर हो चुका है। पूर्व विधायक रामराव महाले ने पुलिया क्षतिग्रस्त होने के कारण को बताते हुए उन्होंने कहा कि अवैध रेत उत्खनन के चलते पुलिया की यह दुर्दशा हुई है। ठीक पुलिया के पास से ही रेता सुरों द्वारा रेत का अवैध उत्खनन भारी पैमाने में करने से पुलिया के पहिए जमीन में धंस गए हैं। रेत का पुलिया के पास से उत्खनन पुलिया को नुकसान होगा, इस बात की शासन प्रशासन को तीन साल पहले ही चेताया गया था, किंतु शासन प्रशासन ने इस ओर ध्यान नहीं दिया और यही कारण है कि रेतासुरों द्वारा रेत का अवैध उत्खनन करने से जरा सी बाढ़ में पुलिया क्षतिग्रस्त हो गया। गनीमत है कि कोई जनहानि नहीं हुई है। उन्होंने बताया कि भविष्य में भी पुलिया परिसर से अवैध रेत उत्खनन पर ध्यान देना जरूरी है, वरना नवनिर्मित पुलिया की भी वही स्थिति होगी जो पुरानी पुलिया की हुई है। इस ओर खनिज विभाग को ध्यान देना आवश्यक है।
ये पुलिया के बारे में मैंने बार बार प्रशासन के सामने ये मांग रखी थी कि भाई ये पुलिया क्षतिग्रस्त है, इसको एक तो रिपेयर करो या ओवरलोड वाहन का प्रति ओवरलोड जो वाहन है उसका परिवहन बंद करो। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ ओवरलोड वाहनों का परिवहन चलता रहा, क्योंकि इस पुलिया की जो कैपेसिटी है मात्र 20-25 टन की है, लेकिन इस पुलिया से जो परिवहन होता है 50-60 टन का होता है। इसके कारण ही ये पुलिया टूटा है और आज कनान क्षेत्र के लोगों को भारी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। मैं आनंद ठाकरे, भाजपा प्रदेश का
और यहाँ से आ, आ, आने जाने के लिए मतलब चौरई बिछवा ब्लॉक।
यहाँ मतलब ये रोड पूरा चौरी जबलपुर को टच है और 2001 में जो पुलिया बना था, इस पुलिया की कैपेसिटी उतनी नहीं है। क्षेत्रीय परिवहन के हिसाब से ये पुलिया बना है, लेकिन इस पुलिया का उपयोग भारी वाहनों के व्यवसायीकरण के लिए हुआ है। इसका खामियाजा आज हमको भुगतना पड़ रहा है।
INBCN NEWS के लिए छिंदवाड़ा से शेखर राजपूत के साथ गजानन बोरकर की रिपोर्ट।